वेल्कम तो प्रोटीप्स प्लीस लाइब शेयर और सब्सक्राइब तो फ्रोस्त ध्यान रखिएगा कल्पना हरण जी है चिन्नाई से हमाई साथ कल्पना जी नमस्कार अपने सवाल पूछिए सर्वेंदी प्रकाश पाइप्स इन्होंने जिस प्राइस पर लिया वहां से तो अभी फायदे में है थोड़ा इस रही है लेकिन क्या एंट्री लेवल इनका ठीक है और अगर ठीक है तो कहां तक इनको होल्ड करना चाहिए देखिए यहां पर मैं इनको बताऊंगा कि वापस मुझे अभी यह ट्रेडिंग स्टॉक तो लग नहीं रहा है इसको लेके जो रखा है तो इसको तीन से छे मेने रखें फिलाल सेटप्स अच्छे लग रहे हैं अपने लंबी अवदी के सपोर्ट के आसपास स्टॉक था तो वहाँ पर उसने अच्छा सपोर्ट लिया है तो एस लोंग एस स्टॉक 148 के ओपर टिका हुआ है और उसके नीचे बंद नहीं कर रहा है तब तक मेरा थोट यह है कि आपको एक बार उपर में 175, 180 के लेवल जैना आते हुए दिखेंगे तो मेरे साब से 148 के नीचे के स् पाल ले लेता हूं मैं ट्विटर को आई है एनलसी इंडिस्ट्रीज एनलसी इंडिस्ट्रीज एक हजार शेहर उननतर के बहुँ पर क्या करना चाहिए सर आई थिंक यहां पर मुझे लगता है कि एक 57 परसेंट का एक प्रॉबिल अफसाइड बाकी है बट आई थिंक ब्रॉडली कि मीडियम टर्म लॉग टर्म रिस्ट्रीज बहुत जादा यहां बेटर नहीं तो बेटर निकल लें अगर लास्ट का 57 परसेंट चोड़ सकते हैं तो डेफिनेंटिटी यस निकल सकते हैं अरे उसमें रिस्क भी दो है 57 परसेंट में तो नितिन भाई इसमें से एक्जिट लिए ज्यादा बेटर है अभी आपको थोड़ा फाइदा भी है इसमें चलिए सर्वेंट बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे बहुत सारे दर्शकों की मदद करने के लिए लेकिन ब्रेक में जाने से पहले आपको रोज की तरह हमेशा फ कंपनियों से सावधान रहें दूर रहें क्योंकि गारंटी देने वाले जो इमेल एसमेस वगरा आते हैं इनके चक्कर में आप मत पढ़िए क्योंकि आपकी मेहनत के पैसा है और आपको ही इसकी सुरक्षा करनी है चले फिलाल इस शो में इतना ही आप कहीं जाएगे मत ब्र